Hello and welcome to my YouTube channel. जैसा कि आपको पता है कि हमने पहले यूनिट्स के कुछ टॉपिक्स को कंप्लीट किया है, सोसाइटी, कम्युनिटी एंड एसोसिएशन को। उसके साथ साथ हमने ये भी डिसाइड किया था कि हम MCQ, M C, M C Qs भी साथ साथ करेंगे हर किसी टॉपिक के, ताकि आपको एक अच्छी लेवल तक आप पहुँचे प्रिपरेशन में। और एम सी क्यूज़ के साथ साथ एक कॉन्फिडेंस भी बिल्ड होती है और ये भी पता चलता है कि how to approach MCQs, क्योंकि आपका जो एग्ज़ाम का पैटर्न है वो एम सी क्यूज़ का है, ठीक है। तो आज कुछ क्वेश्चंस करते हैं, ज़्यादा नहीं है, कुछ दस पंद्रह क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चन नंबर वन जो है ये है, society is a web of social relationships who sorry has been said by, किसने ये कहा था? डेफिनेशंस में मैंने आपको पढ़ाया था सोसाइटी के डेफिनेशंस में कि डेफिनेशंस को आप कैसे याद रखोगे, आप की टर्म्स को याद करोगे, की टर्म्स को आप कवर अप करोगे, ठीक है। जैसे वेब ऑफ सोशल रिलेशंस किसने कहा था? मैकलीवर ने कहा था। इसने यहाँ लिखा M A M A C है ये, ठीक है। तो मैकलीवर ने ये कहा था, ठीक है। की टर्म्स को आप याद रखेंगे ताकि आप एकदम से टारगेट करें कि ये किसने कहा है, ठीक है। एलेक्स सिंकलस नहीं है, बाकी जो इसके ऑप्शन है उनको भी देखते हैं। एलेक्स सिंकलस नहीं है, एलेक्स सिंकलस ने लिखी है what is sociology book, ठीक है। तो आर के मर्टन को अगर देखेंगे एक फंक्शनलिस्ट है तो ये भी नहीं है। रायमंड अरुण इसने भी नहीं लिखी है, ठीक है। Then उसके बाद जो नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है वो क्या है, which of the following is not correct about society. इनमें से करेक्ट कौन नहीं है अबाउट सोसाइटी के मुतल्लिक। देखिए सोसाइटी को हमने पढ़ा, पहले आप याद करेंगे दिमाग में कि सोसाइटी में आपने क्या क्या फीचर्स पढ़े, क्योंकि इस क्वेश्चन के जो आंसर्स है वो फीचर्स में डिस्कस किए गए हैं, ठीक है, जो भी आंसर दिए गए हैं। अगर आप इनको देखेंगे तो सोसाइटी is dynamic, मैंने आपको एक करेक्टरिस्टिक्स पढ़ाया था सोसाइटी का, society is dynamic, dynamic means changing, ठीक है, स्टैटिक नहीं होती है, चेंज होती है। Society is a social institution, society is a social institution. Society is an animal association, मैंने आपको society is a human association, मैंने आपको ये भी पढ़ाया था कि सोसाइटी में सोशल इंस्टीट्यूशंस भी होते हैं और सोसाइटी में ही एसोसिएशंस होते हैं। सोसाइटी एक ब्रॉडर टर्म है, एसोसिएशन और कम्युनिटी अंडर इंस्टीट्यूशंस आते हैं, तो ठीक है।
तो अब इन ऑब्जेक्टिव्स में हमें कंफ्यूजन है कि इन ऑब्जेक्टिव्स में दोनों में से कौन है। डायनेमिक भी है, इसने क्या कहा, not correct about the society. ये भी है, इंस्टीट्यूशंस भी आते हैं सोसाइटी में, ह्यूमन एसोसिएशंस भी आते हैं। तो एनिमल को हम अगर देखेंगे, एनिमल एसोसिएशंस को आप कैसे टारगेट करेंगे, मैंने आपको कहा था सोसाइटी में लाइकनेस होती है, लाइक एंड डिफरेंसेस। लेकिन लाइकनेस में मैंने आपको एग्जांपल दी थी, होमोसेपियंस हैं हम, ठीक है, हम एक ही स्पीशीज के रहने वाले हैं। So societies and animal association, society में एनिमल एसोसिएशन है not possible, ठीक है, तो ये इनकरेक्ट है, पार्ट नंबर सी है इसका इनकरेक्ट आंसर, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है, क्वेश्चन नंबर थर्ड को देखते हैं। Man lives in which of the following, जो मैन यानी इंडिविजुअल्स हैं वो किस में रहते थे, किस में रहते, केव्स, ओशंस, स्पेस। सिंपल, हम सोसाइटी को पढ़ रहे हैं तो हमारा टारगेट सोसाइटी है, सोसाइटी में रहते हैं individuals. Then question number four क्या है, क्वेश्चन नंबर फोर हमें ये कहता है कि, सॉरी एक सेकंड, क्वेश्चन नंबर फोर हमें कहता है the members of an agrarian society exhibit a strong dash dash feeling. जो एग्रेरियन सोसाइटी के मेंबर्स होते हैं उनमें क्या स्ट्रॉन्ग होता है, कौन सी फीलिंग, डैश डैश फीलिंग, कौन सी स्ट्रॉन्ग फीलिंग होती है। आप बोलोगे सर एग्रेरियन सोसाइटी क्या होती है, पहले एग्रेरियन को समझते हैं। एग्रेरियन सोसाइटी वो होती है जहाँ कल्टीवेशन ऑफ लैंड होता है, ठीक है, यानी मोस्टली वहाँ लोग डिपेंडेंट होते हैं किस पे, लैंड कल्टीवेशन करते हैं, ठीक है, वही से ज़्यादा अपना फूड निकाल दें। तो अगर ऑप्शंस में देखेंगे, कम्युनल इसने कहा है, कम्युनल हम उससे कहते हैं जब दो ग्रुप अपनी अपनी आइडियोलॉजीज को प्रैक्टिस करते हैं, दूसरों को, दूसरी की आइडियोलॉजी को वो यानी कि उसको, उसके साथ वो उसको वो बर्दाश्त नहीं करते हैं, अपने ग्रुप की प्रेफरेंस, अपने ग्रुप की आइडियोलॉजी, अपने ग्रुप के कल्चर को ज़्यादा मजबूत करते हैं और दूसरों पे थोपने की कोशिश करते हैं, ठीक है। नेशनलिस्टिक, अपने अपने नेशन को, ठीक है। आउट ग्रुप, अब इन दोनों में कंफ्यूजन है, आउट ग्रुप इन ग्रुप क्या होता है। देखो आप स्टूडेंट्स ग्रुप हो तो आपके साथ जो बिलोंग करता है, आप इस ग्रुप के साथ बिलोंग करते हो, ये इन ग्रुप है आपका, ठीक है, जिस ग्रुप के साथ आप, आप बिलोंग करते हो इन ग्रुप है। आउट ग्रुप है जिस ग्रुप के साथ आप, दो ग्रुप से हमारे साथ, हमारे पास जिस ग्रुप के साथ आप बिलोंग नहीं करते ये आउट ग्रुप है आपके लिए, ठीक है। तो इन ग्रुप, अब इसमें कौन सा हम बोलेंगे, तो एग्रेरियन सोसाइटी जो है वो मोस्टली स्ट्रॉन्ग फीलिंग उनके अंदर क्या होती है, क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर, यानी कि वो इन ग्रुप फील करते हैं, वो उस ग्रुप के साथ बिलोंग करते हैं। कौन, मेंबर्स, उनमें ये स्ट्रॉन्ग फीलिंग होती है, वो इन ग्रुप रहते हैं कि वो फील करते हैं कि हम इस ग्रुप में रहते हैं, ठीक है।
Then आपको समझना है क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, trade union is a feature of. देखो ट्रेड यूनियन, ट्रेड यूनियन कब बन रहे हैं? ट्रेड यूनियन अगर आप देखोगे तो इस दौर में सबसे ज़्यादा बनते हैं। एग्रेरियन में ट्रेड था ही नहीं ज़्यादा, ट्राइबल्स में भी बहुत कम होता है, प्री लिटरेट सोसाइटी में बहुत कम होता है, सबसे ज़्यादा ट्रेड इंडस्ट्रियल सोसाइटी में होता है। तो ट्रेड यूनियन सबसे ज़्यादा कहाँ बनते हैं? जहाँ इंडस्ट्रीज होती है, यानी इंडस्ट्रियल सोसाइटी में सबसे ज़्यादा ट्रेड यूनियंस बनती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव का पार्ट डी आंसर है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखते हैं। इन एन एग्रेरियन सोसाइटी, एक एग्रेरियन सोसाइटी में जो कल्टीवेशन ऑफ लैंड ज़्यादा होता है, प्रीडोमिनेट है, family is dash dash a an unit, किसका यूनिट है फैमिली? क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स को हम देखते हैं, इसके आंसर्स देखते हैं। अगर हम देखेंगे कंजप्शन, यानी कि ज़्यादा ज़्यादा कंज्यूम करना, खाना ज़्यादा, रिलीजन डोमिनेट होता है, एग्रेरियन सोसाइटी में रिलीजन होता है, यस, डोमिनेट भी हो सकता है, ये भी चांसेस है, पॉलिटिकल सिस्टम भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन इसने क्या कहा, फैमिली क्या यूनिट होता है, यूनिट यानी कि जहां सब सब काम करते हैं, एज ए यूनिट ये होता है। Consumption, religion, economic, political. Agrarian society में जो फैमिली होता है ये सबसे ज़्यादा एक हम कहते हैं सोशियोलॉजिकली ये इकोनॉमिक यूनिट होता है। आप बोलोगे सर कैसे, हाउ, क्यों? क्योंकि एग्रेरियन सोसाइटी में जो सबसे ज़्यादा काम लोग करते हैं, सबसे ज़्यादा इकोनॉमी कहाँ कमाते हैं, विद इन द फैमिली, ठीक है। वो फैमिली के फैमिली सब कहाँ काम करते हैं, एग्रीकल्चर में काम करते हैं। जो भी उनकी इकोनॉमिक नीड्स हो, खाने के लिए चाहे, वो सारा विद इन द फैमिली वो क्रिएट करते हैं, ठीक है। Family as a unit create करते हैं, सब काम करते हैं कहाँ पे, ज़मीनों में, लैंड में, ठीक है। देन उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, अकॉर्डिंग टू द वेबर, ये मैक्स वेबर है sociologist, action has become the dominant mode of action in the modern industrial society. इसने एक्शन पे काम किया है, ठीक है। अब ये कहते हैं कि मैक्स वेबर, जो मैक्स वेबर के मुताबिक action became the dominant, action dominant बनती है, मोड ऑफ एक्शन कहाँ पे, in modern industrial society, modern industrial society में ये बनती है। लेकिन कैसे, क्या वो इफेक्टिव होती है, क्या वो ट्रेडिशनल होती है, क्या वो कैपिटलिस्टिक होती है। देखो अगर इस क्वेश्चन को आपको नहीं आएगा, जो मैंने प्रीवियस लेक्चर्स पढ़े हैं, हमने मैक्स वेबर को वहाँ टच नहीं किया, तो कोई बात नहीं है, आप सुनिएगा, इसको याद रखिएगा, ठीक है।
लेकिन जो हमने पढ़ा है अगर आपको उसमें क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं तो प्लीज़ वापस जाइए, दोबारा से वीडियो को देखिए, दोबारा से उसको समझिए, ठीक है, ताकि वो क्वेश्चन आपको आ जाए। जो भी हमने पढ़ा जिसके साथ भी वो क्वेश्चन रिलेट करते वो आपको आनी चाहिए हंड्रेड एंड टेन परसेंट। उसके बाद अफेक्टिव, ट्रेडिशनल और कैपिटलिस्टिक, ठीक है। अफेक्टिव इमोशनल होता है, इमोशनल एक्शन, ट्रेडिशनल यानी कि ट्रेडिशंस के बेस पे, रैशनल। अगर आप देखोगे इस तरह से कि मॉडर्न दौर जो है ये कैपिटलिस्ट जो इंडस्ट्रियल भी हम कहते हैं post industrial society, industrial just before the post industrial society, तो इस दौर में सबसे ज़्यादा एक्शंस जो हम काम करते हैं वो किस बेस पे हम करते हैं? इफेक्टिव करते हैं, इमोशनली करते हैं? No, not not at all. Traditional values not at all. Capitalistic ये तो छोड़ो, इस पर बात ही नहीं की है मैक्स वेबर ने। हम ज़्यादा रैशनल बेसिस पे काम करते हैं, रीज़न के बेसिस पे काम करते हैं, ठीक है। जो भी एक्शन करते हैं वो हम लॉजिकली देखते हैं क्या ये ठीक है, क्या ये गलत है, इसका इम्पैक्ट क्या आएगा। तो हम ज़्यादा इस दौर में क्या यूज़ कर, क्या यूज़ करते हैं, रीज़न यानी रैशनल, ठीक है। Part C, question number seven. उसके बाद मैक्स वेबर बिलीव्ड, दूसरा आया है क्वेश्चन मैक्स वेबर का। मैक्स वेबर बिलीव करते थे, क्या बिलीव करते थे? That organisations, याद रखना, और the dominant institutions of industrial society. Organisations जो है ये डोमिनेंट इंस्टीट्यूशंस है मॉडर्न इंडस्ट्रियल सोसाइटी, यानी इंडस्ट्रियल सोसाइटी जो है वहाँ ऑर्गेनाइजेशंस एक डोमिनेंट इंस्टीट्यूशन है। ऑर्गेनाइजेशन सबसे ज्यादा डोमिनेंट इंस्टीट्यूशंस है किसके? देखो मैक्स वेबर का आप याद रखोगे सोशल एक्शन एंड ब्यूरोक्रेटिक, ठीक है, ब्यूरोक्रेटिक इसका आंसर है पार्ट सी। इसको आप इस तरह से याद रखोगे कि मैक्स वेबर ने सोशल एक्शन पे काम किया और ब्यूरोक्रेसी पे भी काम किया, ठीक है। तो ब्यूरोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशंस पे, किनशिप रिश्तेदारी वो नहीं कहता है, पॉलिटिकल सिस्टम और रिलीजियस, ठीक है, वो ब्यूरोक्रेसी को ज़्यादा प्रेफर करता है, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आउट ऑफ जो हमने पढ़ा था उससे बाहर आया है, तो अगर ये क्वेश्चन आपको नहीं आएगा तो कोई बात नहीं है, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। Then question number nine, question number nine ये कहता है कि इन एन इंडस्ट्रियल सोसाइटी, एक इंडस्ट्रियल सोसाइटी में फैमिली है चेंज्ड, फैमिली जो है ये चेंज हुई है कहाँ से? From a dash dash unit to a dash dash unit. एक फैमिली जो चेंज हुई है फ्रॉम ए यूनिट, किस यूनिट से किस यूनिट तक। देखो अभी हमने इससे पहले एक क्वेश्चन किया, उसमें हमने क्या समझा कि इंडस्ट्रियल सोसाइटी में फैमिली एज ए यूनिट था, वो इकोनॉमिक प्रोडक्शन प्रोड्यूस करते थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन, तो इसका आंसर क्या है? कंजप्शन। इंडस्ट्रियल सोसाइटी, जो इंडस्ट्रियल सोसाइटी है फैमिली चेंज हुई है कंजप्शन से प्रोडक्शन तक।
सॉरी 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 पहले अगर हम देखेंगे कि इंडस्ट्रियल सोसाइटी जो है, जो वहाँ फैमिली फैमिली क्या थी पहले? प्रोडक्शन। हमने अभी कहा इकोनॉमिकली वो सारा जो भी प्रोड्यूस होता था इंडस्ट्रियल सोसाइटी से पहले, वहाँ जो भी प्रोड्यूस होता था वो विद इन the family, वो सारा फैमिली प्रोड्यूस करती थी। विद इन the family जो भी आपको चाहिए था, फैमिली ज़मीन में काम करती, फिर घर में कपड़े ही बनाती थी, जो भी कुछ बनाते थे, जो भी चीज़ें चीज़ें उनको ज़रूरत थी वो घर घर में यूटेंसिल्स वो भी घर में बनाती थी, कपड़े वो भी घर में बनाती थी, कोई भी चीज़ उनको ज़रूरत होती थी वो घर में, प्रोडक्शन सारा घर से निकलता था, ठीक है। अब आज की जो फैमिली एज ए यूनिट है, वहाँ हमारी फैमिली में ज़्यादा अभी कंजप्शन होता है, ठीक है। हमारे घरों में लाया जाता है, सब्जियाँ बाहर से ही आती है एज ए सब्जियाँ एज ए यूनिट, वो खुद पहले बनाते थे, यूटेंसिल्स जो भी हमें चाहिए पहले खुद बनाते थे, पहले प्रोडक्शन करते थे। आज क्या है, हम, हम लाते हैं सब्जियाँ जो भी है, जो भी हम फूड खाते हैं वो पहले खुद बनता था within the product, within the family. तो हम कैसे जो प्रोडक्शन फैमिली में होती, तो आज हम बाहर से लाते हैं, हम एज ए कंजप्शन करते हैं, उसको खाते हैं। तो फैमिली जो यूनिट है ये इंडस्ट्रियल सोसाइटी में चेंज हुआ फ्रॉम प्रोडक्शन टू कंजप्शन। समझ में आया? ठीक है। अच्छा, बाकी ऑप्शंस को देखते हैं। बाकी ऑप्शंस क्या है, इसका पार्ट बी आंसर है। बाकी ऑप्शंस को अगर हम देखेंगे फ्रॉम कंजप्शन, यानी कि कंजप्शन खाने से नहीं, पहले सबसे ज़्यादा घर में ही बनता था और उसके बाद प्रोडक्शन, ठीक है। रिलीजियस हाँ थी, पॉलिटिकल फैमिली यूनिट नहीं हुई है चेंज, फैमिली अभी भी फैमिली है, वो रिलीजियस थी, पॉलिटिकल अभी सिस्टम जो है पॉलिटिकल एज ए यूनिट नहीं बना है। प्रोडक्शन, प्रोडक्शन अगर ठीक है तो हमने कहा था प्रोडक्शन हाँ बढ़ रही है, लेकिन प्रॉफिट ओरिएंटेड फैमिली अभी फुली प्रॉफिट ओरिएंटेड नहीं है कि जिसे हम कहें कि ये एक इंडस्ट्री है, ये कैपिटलिस्ट, कैपिटलिस्ट इंडस्ट्री है जहाँ पे हमें ज़्यादा प्रॉफिट चाहिए। तो ये वाला भी कैंसिल, ये वाला भी कैंसिल, ये भी कैंसिल, पार्ट्स बी आंसर है इसका, ठीक है। Question number ten, question number ten क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर टेन को आप स्किप कर दो क्योंकि आपने अभी ये पढ़ा ही नहीं है, इसमें आपका ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाएगा, फिर आपको ज़्यादा टफ लगेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर इलेवन कहता है in an agrarian society sanctions are generally imposed. Agrarian society में सोशल कंट्रोल क्या होता है, वहां कौन लोगों को कंट्रोल करता है? वो सोसाइटी जहां लैंड कल्टीवेशन, ज़मींदारी यानी कि ज़्यादा वहां पे डोमिनेट है, उस सोसाइटी में क्या ज़्यादा आपको याद होगा, मैंने आपको कहा था सोसाइटी में कंट्रोल दो तरह का होता है, फॉर्मल, इनफॉर्मल। फॉर्मल क्या होता है? लॉज। इनफॉर्मल क्या होता है? Customs, customs, values, norms, mores, folkways, the sanctions, ठीक है, और सैंक्शंस। देखो इस क्वेश्चन को आप इस तरह से भी अप्रोच कर सकते हो। देखो लॉ फॉर्मल है, पुलिस फॉर्मल है, कॉन्स्टिट्यूशन फॉर्मल है, तो तीन नहीं आ सकते, तीनों के तीनों कैंसल, इनफॉर्मल सोशल कंट्रोल, ठीक है। इलेवन का पार्ट ए, ठीक है।
Then question number 12 की ओर पढ़ते हैं। 12 हमें क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर 12 कहता है अमंग द फॉलोइंग, इनमें से who is not associated with the hereditary theory about the origin of society. इनमें से कौन एसोसिएट नहीं है hereditary theory of origin of the society. ये भी ऑरिजिन ऑफ सोसाइटी की एक थियरी है, ठीक है, हेरिडेटरी बाय जीन्स। तो इसमें अगर हम देखेंगे पहले सोशोलॉजिस्ट, अगर हम देखेंगे किंग्सली डेविस भी है, मैकलीवर भी है, कार्ल पियर्सन इकोनॉमी के साथ ज़्यादा डील करते हैं, ठीक है। तो सीसी नॉर्थ को हमने एक बार पढ़ा था, ये ज़्यादा डील नहीं करते हैं सोशोलॉजी में, बहुत कम ये दिखते हैं। तो किंग्सली डेविस और मैकलीवर को हर किसी जगह हमने पढ़ा, ठीक है, सोसाइटी, कम्युनिटी और एसोसिएशन में भी, तो इन दोनों को कवर अप करते हैं। तो इस तरह से भी हम इस क्वेश्चन को अप्रोच कर सकते हैं। दोनों में से कौन है क्वेश्चन नंबर 12 का? क्वेश्चन नंबर 12 का जो आंसर है वो ए है। ये किसने कहा था? इस थ्योरी के साथ रिलेटेड किंग्सली डेविस, ये याद रखना, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 13 क्या है? क्वेश्चन नंबर 13 को आप देखिएगा, who among the following whose name is considered as the pioneer of the law of stages of society's development. ये हमने किया था, याद है आपको, law of stages of the development origin of the theory में हमने किया कि लॉ ऑफ स्टेजेस में अगस्त कोट कैसे कहता है कि सोसाइटी तीन लॉ ऑफ स्टेजेस से पास हुई, ठीक है, theological, metaphysical and positive stage. तो ये हो गया अगस्त कोट। अच्छा, ये क्वेश्चन जो है ये क्वेश्चन आपको नहीं आएगा, अगर आप नॉन सोशियोलॉजी वाले हैं तो ये क्वेश्चन आपको नहीं आएगा, इसमें घबराने की कोई बात नहीं है, इसको हमें आगे पढ़ना है क्योंकि सिगमंड फ्रायड की थियरी है, id ego and super ego. लेकिन आज के बाद याद रखना, अगर कहीं भी ये क्वेश्चन आपको मिलेगा कि इद ईगो और सुपर ईगो किसने दिया है, थ्री सिस्टम्स ऑफ माइंड, तो सिगमंड फ्रायड ने दिए हैं, याद रखना, ठीक है। उसके बाद अगर आप कूले की याद रखोगे, इसकी लुकिंग ग्लास सेल्फ है, जे एच मीड ये इंटरेक्शनिस्ट पर्सपेक्टिव है, ठीक है, ये इंटरेक्शन पर्सपेक्टिव के साथ डील करते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 15 जो लास्ट वाला क्वेश्चन आज का है वो क्या है? क्वेश्चन नंबर 15 है, the most important reason man needs society is that he, कि ज़रूरी क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट रीज़न कौन सा है कि एक इंडिविजुअल को सोसाइटी चाहिए। ज़रा देखिए इस क्वेश्चन को आप, question number 15, wants to live in the world, दुनिया में रहना चाहता है। Needs both for the sake of life, किसके लिए जरूरी चाहिए? Life as well as good life, for the sake of life as well as good life. एक तो लाइफ जिंदा रहने के लिए इसको जरूरी चाहिए और गुड लाइफ एक अच्छी जिंदगी के लिए चाहिए इसको society. Wants to become an ideal citizen, ठीक है। Feels that society is super power, society एक सुपर पावर, इसलिए मैं इसमें रहूंगा। तो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सोसाइटी अगर आपको याद होंगे तो वर्ल्ड को हमें क्या करना है, हमें अपनी सोसाइटी में रहना है। Needs to both for the sake of life, जिंदा रहने के लिए ज़रूरी है इसको, ये अकेले नहीं रह सकता। क्यों? क्योंकि इसकी नीड्स फुलफिल नहीं हो सकती है। इसकी बहुत सारी नीड्स है जो मैंने आपको बायोलॉजिकल, सोशल नीड्स, लैंग्वेज, ठीक है, As well as good life, एक अच्छी ज़िंदगी भी चाहिए। Wants to become an ideal citizen, जब सोसाइटी नहीं होगी तो सिटीजनशिप को ये क्या करेगा? Feels that society is a super power, society एक सुपर पावर है, मुझे यहाँ रहना चाहिए, तो पार्ट बी, ठीक है, ये इसका आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 15 का। ओके, होप सो क्या आपको समझ में आया होगा। तो ये पहला सेशन था MCQs का, धीरे धीरे हम आगे बढ़ेंगे, सिंपल से कॉम्प्लेक्स की ओर बढ़ेंगे, कम्युनिटी पे भी कोई MCQs करेंगे और एसोसिएशन लेक्चर सीरीज भी साथ साथ करेंगे और MCQ सीरीज भी साथ साथ करेंगे। Okay, thanks, thanks to all of you.